मित्रों जय माता दी, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2025 में विजयादशमी कब है, जानिए सही तीन व तारीख क्या है, पूजा करने का शुभ मुहूर्त कब है, पूजा विधि क्या है, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, दशहरा हिंदुओं का एक प्रमुख त्यौहार है जो हर वर्ष आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि को विजयादशमी के रूप में मनाया जाता है। इस दिन भगवान राम ने रावण का वध करके लंका पर विजय प्राप्त किया था और इसी दिन माता दुर्गा ने भी महिषासुर का वध करके विजय प्राप्त की थी। यह पर्व मुख्य रूप से असत्य पर सत्य की विजय के रूप में मनाया जाता है। यह पर्व बुराई पर अच्छाई की विजय का प्रतीक है। विजयादशमी के दिन लोग शस्त्र पूजन, वाहन पूजन करते हैं और कुछ लोग इस दिन नए कार्य का शुभ आरंभ भी करते हैं। धार्मिक मान्यता के अनुसार इस दिन नए कार्य का शुभारंभ करने के लिए बहुत ही शुभ दिन माना जाता है। दशहरा पूजा को हर जगह अलग-अलग तरह से मनाया जाता है। मित्रों, अब पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं जो इस प्रकार है। मित्रों, दशहरा के दिन प्रातःकाल उठकर स्नान आदि करने के बाद साफ व शुद्ध वस्त्र धारण करें। फिर सभी शस्त्रों को पूजा के लिए निकालकर एक जगह रख लें। फिर सभी शस्त्रों पर गंगा जल छिड़ककर पवित्र कर लें। इसके बाद सभी शस्त्रों पर हल्दी या कुमकुम से तिलक करके पुष्प अर्पित करें और शस्त्रों को प्रणाम करें। इसके बाद भगवान श्री राम का ध्यान करें। इसके बाद रावण के ज्ञान का ध्यान करते हुए उन्हें प्रणाम करें और भगवान श्री राम से प्रार्थना करें कि हमें अपार ज्ञान की प्राप्ति हो और कभी भी हमारे जीवन में अंधकार ना आए। और इस विजय मंत्र को बोलते हुए भगवान राम की आरती करें। फिर भगवान श्री राम को फल या मिठाई का भोग लगाकर पूजा समाप्त करें।
मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2025 में विजयादशमी कब है, तो आपको बता दें कि वर्ष 2025 में विजयादशमी 2 अक्टूबर दिन गुरुवार को मनाई जाएगी। पूजा का शुभ मुहूर्त है दोपहर एक बजकर चौवन मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा, यानी पूजा की कुल अवधि है केवल सैंतालीस मिनट। अपराह्न पूजा का समय है दोपहर एक बजकर सात मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा, यानी पूजा करने की कुल अवधि है दो घंटे बाईस मिनट।